पर यदि आप जीवन की प्रती सम्वेदन शील बनना चाहें, बोध बढ़ाना चाहें, सामान्य धारणा से परेज चीजों को समझना चाहें, तो आप सिस्टम में जो डालते हैं वो बहुत महत्वपून हो जाता है। अगर हम ये देखें कि शरीर कैसे भूजन से सबसे ज़्यादा खुश है, शरीर सबसे ज़्यादा आराम में है, तो आप स्वाभाविक रूप से पाएंगे कि शाकाहरी या पौधों पर आधारत भूजन खाकर शरीर सबसे ज़्यादा आराम में है, मैं दिन में एक ही बार ख प्रम जा सकते हैं कि भारत में इतने सारे लोग शाकाहारी क्यों है और दैनिक जीवन में भूजन और फलों का क्या महत्वा है अभी भारत की लगभग 38 प्रतिशत आबादी शुद्ध शाकाहारी है परंपरा की बज़े से यह ऐसा ही है करीब 50 साल पहले लगभग 60 प्रतिशत शाकाहरी थे लेकिन पस्चमी शिक्षा पाए डॉक्टर लोगों से कहते रहे हैं अगर आप मांस नहीं खाएंगे तो आपको पोशन नहीं मिलेगा आपको थोड़ा मांस खाना ही होगा तो उस वज़े से थोड़ा मांस खाया जाने लगा पर फिर भी भारत में मांस खाना वैसा नहीं है जैसा ये पस्चम में है मांस केवल एक साइड डिश है यहां तक कि मांसाहरी लोगों के लिए भी ये सिर्फ एक साइड डिश है पर शाकाहर की वज़ा क्या है देखिए अगर आपका जिन्दा रहना खत्री में है तो आपका पूरा जीवन उसे बचाने की ब पर दस्त हो जाएगी पर जीवन संरक्षन का खयाल हो जाने पर आपको एहसास होता है कि ये सचाई नहीं है आपका जीवन किसी और चीज की लालसा कर रहा है तो जीवन जीना बहुत सरल और आसान था ये एक सम्रिद्ध भूमी थी लोग अच्छ से जीते थे उस कारण से उ विकसित होनी शुरू हो गई और एक महत्वपूर्ण बात ये है कि यहां की लगबग सत्तर प्रतिशत आबादी हमेशा सक्रिय रूप से आध्यात्मिक थी भीतर मुड़ना जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था इस वज़े से जब भीतर की और मुड़े तो उन्हें असास हुआ कि वे जो खाते हैं उससे फर्क पड़ता है यदि आप सिर्फ ताकतपर बनना चाहते हैं तो बहुत सारा मांस खाकर मांस पेशियां विकसित कर सकते हैं और एक दूसरे से लड़ सकते हैं पर अगर आप ये देख रहे हैं कि जीवन के प्रती संवेधन शील कैसे बनें जिसे सामान्य बोध माना जाता है उससे परे की च अंगर्ष के साथ गुजरता है तो इसे समझने के लिए आए इसे ऐसे देखते हैं जैसे मिसाल के लिए अगर आप कच्चा मांस खाते हैं तो मांसाहरी जानवरों की तुलना में मानव सिस्टम में सारे मांसाहरी जानवरों में आहार नली की लंबाई उनके शरीर की लंबा से 28 या 30 फीट के बीच हो सकती है जो हमारे शरीर की लंबाई का लगभग 5 से 6 गुना है इस किसम की आहार नली में अगर आप मांस डालते हैं तो ये बहुत ही धीरे-धीरे आगे बढ़ेगा कच्चे मांस को सिस्टम से गुजरने में करीब 70-72 घंटे लगेंगे अगर आप पका हुआ मांस डालते हैं तो उसे सिस्टम से गुजरने में 50-52 घंटे लगेंगे अगर आप सिस्टम में फल डालते हैं, तो उसे सिस्टम से गुजरने में देड़ से तीन घंटे का समय लगेगा. तो हमने ये पहचाना शुरू किया कि वो कौन सा भोजन है जिससे शरीर में कम से कम मल बनता है, कम से कम अशुधियां बनती हैं, और जो सिस्टम से बहुत शीगरता से गुजरता है, क्योंकि योग में ये एक महत्वपूर्ण चीज है, हम सब अभी भी इन चीजों का खयाल रखते हैं, कि अगर हम कुछ खाते हैं, तो ढाई घंटे में हमें भूक लगनी चाहिए. हमारा पेट खाली हो जाना चाहिए, पर हम खाते नहीं हैं, तो आम तोर पर यहां योगा केंद्र में हर कोई सिर्फ दो बार खाता है, पहला सुभा दस बजे, दूसरा शाम को साथ बजे बस, मैं ज्यादातर दिनों में सिर्फ एक बार खाता हूँ, अगर मैं यातरा कर रहा हूँ तो शायद थोड़ा जादा खाता हूँ, पर आम तोर पर घर पर मैं एक ही बार खाता हूँ, सुभा या शाम में, तो वो एक भोजन आप कप करते हैं? आम दोर पर मैं शाम के साड़े चार से पांच बजे खाता हूं, जो मुझे पूरे 24 घंटे चालू रखता है. ये कोई नियम नहीं है, बात बस इतनी है कि जरूरत इतनी है. तो मान लीजे किसी दिन बहुत ज़्यादा शारिरे काम हैं, तो आप एक छोटा नाश्टा खा सकते हैं, या कोई फल या ऐसा ही कुछ खा सकते हैं. भोजन को फिलोसफी या कोई धार्मिक प्रक्रिया नहीं बनाया जाना चाहिए. भोजन शरीर की जरूरत है. अगर हम इस पर गौर करें कि शरीर किस तरह के भोजन से सबसे ज़्यादा खुश है, शरीर सबसे ज़्यादा आराम में है, तो आप स्वाभाविक रूप से पाएंगे कि शाकाहारी या पौधों पर आधारत भोजन खाकर शरीर सबसे ज़्यादा आराम से और सहज है. ये लचीला और आराम में हैं और इसे रोजाना कम काम करना पड़ता है तो स्वाभाविक रूप से जिन्होंने अपने शरीर की प्रकृती पर घौर किया वे सहज ही शाकाहरी बन गए जब सवाल जिन्दा रहने का था तो कुछ भी शिकार करना और उसे मार कर खाना एक और फिर जैसे जैसे उन्होंने खुद पर जादा से जादा ध्यान दिया और जीवन बस किसी तरह जिन्दा रहने के बारे में नहीं रहा बलकि अपने जीवन को बोध और अनुभव के उचे स्थर तक उठाना बन गया तब इंसान स्वाभाविक रूप से शाकाहरी बन गय ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया है ऐसा हर जगा होना तै है